Hello friends, welcome to my channel Anurag Yt edit. आज हम डिस्कस करेंगे प्रागैतिहासिक चित्रों का उद्देश्य एवं प्रेरक वृत्तियाँ। इससे पहले हमने जो भी प्रागैतिहासिक चित्र हैं उनके प्रमुख जो कला केंद्र हैं, कला केंद्रों के बारे में संपूर्ण डिस्कस कर चुके हैं तथा सभी क्वेश्चन करा चुके हैं। यदि वीडियो नहीं देखा तो कला केंद्र के आप सभी वीडियो देख सकते हैं। शुरू करते हैं वीडियो को। प्रागैतिहासिक मानव के चित्रों की रचना के पीछे कौन कौन सी भावना निहित थी? तो जो प्रागैतिहासिक मानव के चित्र थे उनके पीछे चित्र बनाने के पीछे भय, जादू, टोना टोटका, चिर स्मृति, विजय इत्यादि की भावना निहित थी। जो भी चित्र हमें प्राप्त हुए हैं उनमें भय, जादू, टोना टिटका और चिर स्मृति, विजय इनके सबके चित्र हमें प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रों में क्या परिलक्षित होता है? जो प्रागैतिहासिक चित्रों में है उनमें हमें आदि मानवों का दैनिक जीवन दिखाई पड़ता है कि आदि मानव किस प्रकार से रहते थे। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक मानव की दिनचर्या क्या थी? तो पशु को मारकर खाना तथा उसके बाद उल्लास में नृत्य गायन आदि करना था। अर्थात जो प्रागैतिहासिक मानव था वो पशुओं को मारकर खाता था तथा खाना खाने के बाद अपना नृत्य गायन आदि करते थे। नेक्स्ट है गुहावासी मानव ने अपनी सफलता के लिए अदृश्य शक्तियों की पूजा किन प्रतीक चिन्हों के माध्यम से आरंभ की? तो जो गुहावासी मानव थे इन्होंने अपनी सफलता के लिए स्वास्तिक, खटकोण, अंकों तथा रेखाओं का प्रयोग किया पूजन शक्तियों में। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रों में उपलब्ध होते हैं। तो जो प्रागैतिहासिक चित्र हैं इसमें सृजनशीलता, मौलिक उद्भावना, स्वच्छंदता, शक्तिमत्ता, प्रयोगशीलता, निजी वैशिष्ट्य इन सभी के चित्र में उपलब्ध होते हैं। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रों की प्रेरणा रही। तो जो प्रागैतिहासिक चित्रों की प्रेरणा थी वो थे भावना, संवेग, अभिव्यक्ति की लालसा, विजय, जादू टोना तथा प्रागैतिहासिक चित्रों के विषय। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्र प्रधानता किस विषय से संबंधित है? तो जो प्रागैतिहासिक चित्र ये समानता आखेट से संबंधित है। जो हमें चित्र प्रागैतिहासिक चित्र मिले हैं इनमें सबसे ज़्यादा आखेट का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रों के विषय क्या है? जो प्रागैतिहासिक चित्रों के विषय हैं वो है पशु, मानव और पक्षी। इन सभी पे जो प्रागैतिहासिक मानव था उसने चित्र बनाए हैं, पशुओं पर भी, मानव पे भी और पक्षियों पर भी। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक मानव ने किन पशुओं का अंकन किया? तो जो मनुष्य प्रागैतिहासिक मानव ने जिन जिन पशुओं के चित्र बनाए हैं वो है हिरन, बारहसिंगा, महिष, गैंडा, हाथी, घोड़ा, खरगोश, सुअर आदि। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक काल में पशुओं में सर्वाधिक अंकन किसका हुआ? तो हरिण, जिसको हम बारहसिंगा भी कहते हैं, इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा चित्र में हुआ है। जो हरिण अर्थात हरिण को वर्तमान में बारहसिंगा कहते हैं, इस पशु का जो चित्रण है प्रागैतिहासिक काल में सबसे ज़्यादा किया गया है। नेक्स्ट है पक्षियों में सर्वाधिक अंकन किसका हुआ? तो जो पक्षियों में सर्वाधिक अंकन हुआ है वो है मयूर का।
जिसमें पारिवारिक दृश्यों में किन विषयों का अंकन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिवारिक दृश्यों में किन विषयों का अंकन मिलता है? तो हमें जो पारिवारिक दृश्य थे इन्हें सहचर, सहनर्तन, प्रसाधन, शिशुपालन, पशुपालन, भोजन, गृहछादन, जल संचय, अपहरण एवं कामाचार आदि के जो विषय हैं इनमें अंकित किए गए हैं। और जो सबसे ज़्यादा पक्षी जिस चित्र के बनाए गए हैं वो है मयूर, जिसे मोर कहते हैं। और जो जिस पशु का सबसे ज़्यादा चित्र बनाए गए हैं वो पशु है हरिण, जिसे हम बारहसिंगा भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक चित्रों में आखेट में प्रवृत्त नहीं दिखाया गया। तो जो आखेट में प्रवृत्त नहीं दिखाया गया वह है स्त्रियों के, अर्थात स्त्रियों के जो चित्र हैं वो आखेट में नहीं दिखाए गए। नृत्य कला का आरंभ माना जाता है, तो नृत्य कला का आरंभ जो है प्रागैतिहासिक काल से माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, वाद्य यंत्रों में अंकन मिलता है। जो वाद्य यंत्र थे उनमें हमें ढोल, मृदंग, डमरू, पंचतंत्री तथा गिटार के जो अंकन मिलते हैं। अर्थात प्रागैतिहासिक काल में जो चित्र बने थे उनमें जो या वाद्य यंत्र थे उनमें चित्र बने थे ढोल के, मृदंग, डमरू, पंचतंत्री और गिटार के। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्रों में प्रायः किस वृक्ष का चित्रित किया गया है? तो जो पीपल है, पीपल वृक्ष का इसमें चित्रण किया गया है। और जो पशु था, पशु था आपका हरिण, जिसे हम बारहसिंगा कहते हैं। और जो पक्षी था, सबसे ज़्यादा पक्षी का प्रयोग हुआ है, पक्षी है मयूर। ये पॉइंट है, कुछ ध्यान रखें। साथ में जो सबसे ज़्यादा प्रयोग किया वाला चित्र में वृक्ष है वो है पीपल। नेक्स्ट है, सरीसृप में किसका अंकन नहीं हुआ? तो जो सरीसृप आते हैं, जो रेंग कर चलते हैं, इनमें जो है सर्प का प्रयोग नहीं हुआ। जो चित्र हमें प्राप्त हुए हैं उनमें सर्प का प्रयोग नहीं किया गया, अर्थात सर्प के चित्र नहीं मिले। नेक्स्ट है, प्रतीक के रूप में स्वास्तिक का अंकन सर्वप्रथम किस काल में मिलता है? तो जो स्वास्तिक चित्र का अंकन है उसे हमें प्रागैतिहासिक काल में मिलता है। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक काल में मानव पशु पक्षी की आकृतियां किस शैली की हैं? तो जो प्रागैतिहासिक काल में मानव पशु पक्षी की आकृतियां थे ये अलंकारिक लोक शैली से संबंधित थी। नेक्स्ट पॉइंट है, लोक कला का आरंभ किस काल से माना जाता है? तो जो लोक कला का आरंभ है ये हमें प्रागैतिहासिक काल से माना जाता है। नेक्स्ट है, आदिकालीन मानवों ने कृषि जीवन के अंतर्गत चित्रित किया। तो पशुपालन, बैलगाड़ी, नौका विहार, मत्स्य संचयन, इन सभी का कृषि जीवन में अंक चित्रित मिले हैं। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्रों में किसकी अभिव्यक्ति हुई है? तो जो प्रागैतिहासिक चित्र हैं इनसे हमें भय, साहस, संवेग तथा धर्म, इन सभी चित्रों के माध्यम से इन सभी के जो भावनाएं हैं ये प्रदर्शित की गई हैं। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक युग के चित्रों से संचित मिलता है। तो जो प्रागैतिहासिक युग के चित्र हैं इनसे हमें मनुष्य के संपूर्ण इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। अर्थात जो प्रागैतिहासिक युग के मनुष्य थे उनके बारे में हमें चित्रों के माध्यम से संपूर्ण जानकारी मिल रही है।
नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक कालीन अधिकांश चित्र हैं। प्रागैतिहासिक कालीन जो अधिकांश चित्र हैं ये रेखाओं द्वारा बनाए गए हैं। जो भी चित्र बने हैं वो कुछ कुछ इस प्रकार से ऐसे रेखाओं द्वारा अंकित हैं। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्रों में किसका महत्व है? तो जो प्रागैतिहासिक चित्र थे इसमें सबसे ज़्यादा रेखा का महत्व है। अर्थात जो भी चित्र बनाए गए हैं वो इस प्रकार से कुछ रेखाओं से अगर हथियार भी बनाए गए हैं तो इस प्रकार से रेखाओं के माध्यम से ही बने हैं। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्रों को क्या कहा जाता है? तो प्रागैतिहासिक चित्रों को रेखा चित्र भी कहते हैं। नेक्स्ट है, अधिकांश प्रागैतिहासिक चित्रों के रंग क्या थे? जो अधिकांश प्रागैतिहासिक चित्र मिले हैं वो गेरुआ रंग के प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, आदि मानव लोग शिला चित्रों के लिए किस प्रकार के रंगों का प्रयोग करते थे? तो आदि मानव जो लोग थे वो खनिज रंग अथवा भूमिज रंग का प्रयोग करते थे। नेक्स्ट है, गेरू के अलावा आदिकालीन मानव किन रंगों का प्रचुरता से प्रयोग करते थे? तो जो गेरुआ रंग था इसके अतिरिक्त हिरौंजी, रामराज और खड़िया इन रंगों का भी प्रयोग चित्र बनाने में किया करते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रागैतिहासिक काल में रासायनिक रंगों का प्रयोग होता था। जो प्रागैतिहासिक काल में रंग थे ये कोयला या फिर काजल के बने हुए होते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रागैतिहासिक चित्र समानता निर्मित किए गए। तो जो प्रागैतिहासिक चित्र निर्मित किए गए वो गेरू व चारकोल के निर्मित किए गए। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक काल में आकृतियों के निर्माण में प्रयोग किया गया। तो जो प्रागैतिहासिक काल के चित्र मिलते हैं इसमें हमें सीधी रेखा, इस प्रकार से वक्र रेखा और इस प्रकार से आयत में बने हुए चित्र प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट है, आदिकालीन चित्रों में रेखाओं के अलावा और किस पद्धति का प्रयोग किया गया? तो छेपांकन पद्धति का प्रयोग हुआ है आदिकालीन चित्रों में। अर्थात रेखाओं का प्रयोग तो हुआ है, साथ में छेपांकन रेखाओं का भी प्रयोग, छेपांकन पद्धति का भी प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्रों में दिखाई देता है। जो प्रागैतिहासिक चित्र से इन्हें हमें गति एवं सजीवता दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है, प्रागैतिहासिक चित्र क्या थे? तो प्रागैतिहासिक चित्र थे ये गुहा चित्र थे, अर्थात ये ज़्यादातर गुफाओं में बने हुए चित्र होते थे जो पत्थरों में बनाए जाते थे। नेक्स्ट पॉइंट है, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला किस सतह पर बनाई गई? जो भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला थी ये चट्टानों की खुरदरी दीवारों पर बनाई जाती थी। अर्थात गुफाओं में जो चट्टानें होती थी उनमें खुरच कर उन खुरच कर दीवारों पर चित्र बनाते थे। नेक्स्ट है, आदिकालीन चित्र लाल, गेरू या हिरौंजी काले रंग के जो होते थे उनमें कोयला या काजल या फिर कालिक का प्रयोग करते थे और सफ़ेद रंग के जो चित्र होते थे उन्हें बनाने के लिए खड़िया का प्रयोग करते थे तथा लाल रंग के चित्र बनाने के लिए गेरू या हिरौंजी का प्रयोग करते थे। जो रंगों को किसमें मिलाकर बनाए गए? तो ये जो रंग होते थे यदि लाल रंग की बात करें तो लाल रंग बनाने के लिए वो गेरू या हिरौंजी का प्रयोग करते थे। काले रंग बनाने के लिए कोयला या काजल या फिर कालिक का प्रयोग करते थे और सफ़ेद रंग बनाने के लिए खड़िया का प्रयोग करते थे। तो ये जो रंग बनाते थे, ये पशुओं की चर्बी में मिलाकर बनाते थे। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन असत्य है? तो प्रागैतिहासिक चित्रों में दमकता लाल, चमक, चमकीला नीला एवं प्रफुल्ल हरा रंग भरा गया है। अर्थात जो भी चित्र बनाए गए हैं, उनमें हमें लाल, काले और सफ़ेद रंग ही प्राप्त हुए हैं तथा कोई भी ऐसे चम, चमकीला या बहुत ही हरा या तेज रंग प्राप्त नहीं हुए। नेक्स्ट है पेट्रोग्लिफ संदेश का प्राचीनतम माध्यम निम्न में से किससे संदर्भित है? तो गुफाओं में जो उकेरे गए चित्र होते थे, वो पेट्रोग्लिफ संदेश से संबंधित होते थे। नेक्स्ट पॉइंट, प्रागैतिहासिक चित्रों में आकृतियों के सीमा रेखा को बनाए बनाया गया है। अर्थात जो आकृतियाँ बनाते थे वो रेखाओं द्वारा बनाते थे तथा जो आकृतियाँ बनाने में ये नुकीले पत्थर का प्रयोग करते थे, जिस जो पत्थर होते थे वो चकमक पत्थर से खोदकर बनाए जाते थे। नेक्स्ट है प्रागैतिहासिक चित्रकार अपनी तुलिका ब्रश को किससे बनाता था? तो जो प्रागैतिहासिक चित्रकार थे जो अपनी ब्रश का प्रयोग करते थे वो किसी रेशेदार लकड़ी या फिर बांस या नरकुल आदि के एक सिरे को कूट कर बनाता था। तो ये मान लीजिए ये कोई बांस है तो इसका एक सिरा कूट लेते थे तो ये इस प्रकार से ऐसे ब्रश ये तैयार हो जाती थी। और जो ब्रश बनाते थे प्रागैतिहासिक चित्रकार तो उसे ब्रश को हम तुलिका कहते थे। नेक्स्ट है आदिम चित्रकार रंगों को पशुओं के चर्बी में मिलाने के लिए प्याली के रूप में क्या प्रयोग में लाते थे? तो जो प्याली को रखते थे वो पशुओं के पुट्टे की हड्डी होती थी, जिसे हम प्याली के रूप में प्रागैतिहासिक जो मानव थे वो प्रयोग करते थे। नेक्स्ट है छापा चित्रों का आरंभ किस काल से माना जाता है? तो जो छापा चित्र है ये प्रागैतिहासिक काल से संबंधित है। छापा चित्र में ज़्यादातर हमें हाथों के इस प्रकार से बने हुए चित्र प्राप्त होते हैं। ये छापे चित्र इस प्रकार से कुछ पत्थरों में ये चित्र ऐसे बने रहते थे तथा ये बहुत सारे चित्र हमें छापे के हाथ के छापे के चित्र ऐसे प्राप्त हुए हैं। यहीं पे वीडियो समाप्त करते हैं। आपका प्रागैतिहासिक काल कंप्लीट होता है। नेक्स्ट टॉपिक जो रहेंगे वो सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित रहेंगे। प्रागैतिहासिक काल में हमने प्रमुख कला केंद्र पढ़े जो भी एग्जाम में आपके सिलेबस में दिए हुए हैं तथा एग्जाम में हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं तथा साथ ही प्रागैतिहासिक चित्रों के विशेषताएं और उनकी वृत्तियों के बारे में संपूर्ण डिस्कस कर लिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।